सुरत में AIMIM पार्टी उमिद्वार की कार्याले के उद्खाटन के मौके पर राष्टिय प्रवक्ताने कहां हम किसी की बी टीम नहीं है गुजरात विदान सबा चुनाओ की तारिक अभी गोशित नहीं की गई है और सभी राजनितिक दल पहले से ही अपने उमिद्वार को जिताने के लिए जोर शोर से जुटे है सुरत के AIMIM पार्टी उमिद्वार के कार्याले के उद्खाटन के मौके पर मौझुद राष्टिय प्रवक्ता और पुर्व विधायक वारिस बठाने कहां हम किसी की बी टीम नहीं है हम पर जुटा आरोप लगाया जा रहा है जो पूरी थरह से निराधार है इस बात हम गुजरात में कई सीटों पर लड़ेंगे और जीतेंगे पाश्वा कॉंग्रेस ने कोई काम नहीं किया सुरत के होडी बंगला में कोहिनूर प्लाजा में उमिद्वार वसीम कुरेश्वी की कार्याले का उत्खाटन किया गया इस मौके पर वरिस पठान ने कहा कि गुजरात में सालों से बीचेपी और कॉंग्रेस का राच चल रहा है कॉंग्रेस ने 30 साल और बीचेपी ने 27 साशन किया लेकिन कोई विकास कार्या नहीं हुआ इसलिए हम अपना एजणडा और योजना लेकर आए हमारे पास एक करोड में भें और उमिद है कि लोग हमें स्विकार करेंगे और हमें मौका देंगे गारंटी कार्ट जुटे साबित हुए आम आदमी पाठी पर हमला बोलते हुए वारिस पठान ने कहा कि दिल्ली में लोगों को बिजली गारटी कार दिये गए लेकिन उसके बाद फोम भरे जा रहे है जिनकी गेरंटी की आवश्यक्ता नहीं है बीजेपी नफरत की राजनिती कर रही है पहले हिंदू मुसल्मान के बीच फासला बना हुआ था अब तो रोटी और पराठे जैसे खाने पिने की चीजों का भी राजनिती करन किया जा रहा है पराठा कर लगाया गया है यहां क्या साबित करता है हम विकास की राजनिती करने जा रहे हैं हम स्वास्ते और शिक्षा पर जोर दे रहे हैं जबकि बीजेपी और कॉंग्रेस समित पार्टिया ऐसे फाउंडेशन की बात नहीं करती है। एक आपके हल्मे से आपका अपना चाहिता अजीज अबदुलबशीर शेक साह। और दूसरे कैंडियरी जनाब शानावास खानपान बापुल लगर अंदावाद से डिक्लिएर की है। हमाई लीडर्शिक को पैचान दिला गया है जो एक पैरिष्टा असदुजी नोवेशी साहब का सपना है कि हमारे लीडर हमारे अंदर से निकले हमारे घरों से निकले जिसकी हमें आज के माहूल में जरुवत है वो जरुवतेजी है कि कितने समय से पिस्टे सालों से एक बेकावे ने हमें एक वोट में तप्पिल किया है किसी ने कहा हम से आके कि हम पंजे से वोट मांग रहे हैं हमारा निसान पंजा है और ये पंजा खाजा का बंजा है मुझे ये बताओ कि खाजा का बंजा कभी हार सकता है कभी हारा है तो ये नकली बंजा लेके घूम रहे हैं आप लोगों के बीच में अब जब हम आ गए तो इन्हें हो गई तकलीफ अब तकलीफ एसी हो गई कि हमारे पोस्टर भी फाड़ने लगी आपके महलों में आपके गलियों में हमने पोस्टर लगवाए वो फाड़ने लगे इससे हमें महसूस हुआ कि हमारी आवाम हमारी परफ है जो मुझे दीख रही है एक पार्टी ओर आई इसने हमारी माबैनों को भी गेरंटी काट दिये मेरे मिलाज से इसके स्पीच में कहा था पिसे एक बार दोरा देता हूं उसने कहा गेरंटी काट दे रहा हो दोजार रुपे महीने दुन्हा मेरी बाह बैनों को अब उनसे जाकर ये कहना चाहना चाहिए कहना चाहिए कि भाई मेरी मा बेने मैने का दोर गया अपने बच्चों का अपने भाई का अपने अफ़न का खाली सद्का कर देती है उसको 2,000 रुपी की क्या दर रहा है और रही लाइट बील फ्री देने की बास जाड़ू लेका है मुफ्ट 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 अरे भाई हम कई सालों से बील भर रहे हैं जब एक बल चलता था वो छोटा वाला सोड का तब भी बील भर रहे थे और अब पांच ऐसि चलितल अलम्दोल्ला तभी भी बृ बहर है हमें फ्री की आदब नहीं है भाई हमने फ्री को भी खाया ही नहीं हम जखात देने वाले लोग हमें फ्री की की जडरूए से स्थर्ण ये फिरी की जो आप ये स्कीमे ला रहे हो ना ये कहीं और ले जाहिए जहां काम आपका बनता हो दिल्ली वालों ने देख लिया आपको इस बार वहां भी आप आने वाले नहीं और यहां तो सपने ही ना देखो रही सकतर सालों में इस पाटी ने हमें चोट दी जखमे दी ये मरं भी लगाया और कहने लगे हम आपके साथ हैं जब हमने कहा भाई बाबरी पर बोलो थोड़ा सा तो गए नहीं आकाओं ने मना किया है नहीं बोलेंगे जब हमने कहा चलो ठीक है अभी वक्त आगया बिल्किस पाने हमारी पहन है चलो ठीक है मुसल्मान मत मानों उसको एक इंसानियत करना के बोलो तो टीम खड़े होगे खले में मफलर डाल के